नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शिकाम है रोतरा शुरुआत करते हैं खबरों की लगनों पहुचे सेम योगी आदितनाथ के आज कई कारेकरम है जिसमें वो शिरकत करेंगे अटल बिहारी बाजपई कन्वेंशन सेंटर में योगी मौ समयलन में हिस्सा भी लेंगे साथी ब्रामण परिवार लखनव का सोल हवा स्थापना दिवस समहारों में भी सियम योगी आदितनाथ आज यानि सेम योगी आदितनात की आज कई कारिक्रम है लखनाव में इसमें से दो सम्मेलन है एक ज़ग अटल बिहारी बाचपई कन्वेंशनल सेंटर है में एसीम योगी मौरे समाज सम्मेलन में शामिल होंगे और जिसके बाद वो आईजीपी में वैश्य सम्मेलन में हिस्सा ल सम्मेलन किया जाएगा इंद्रगादी प्रतिष्ठान में साथ ही सेम योगी आदितनात आज अटल बिहारी बाचपई कन्वेंशनल सेंटर में मौर समाज सम्मेलन में भी शामिल होंगे और साथ ही ब्रामण परिवार लखनों का सोलवस्थ अपना दिवस सम्हारू है जिसम साथ ही ब्रामण परिवस्थ अब भी सेम योगी आदितनात वारी ब्रामड़न पर। कई कारिक्रम निर्धारत हैं जिसमें से एक कारिक्रम के लिए वो अटल विहारी वाजपाई कन्वेंशनल सेंटर जाएंगे जहां मौरे समाज के सम्मेलन में शामिल होंगे और IGP यारी इंद्रोगादी प्रतिष्ठान में वैश्य समाज सम्मेलन में भी हिस्सा लेंगे काफी भव्य तरीके से तैयारिया की गई है दोनों सम्मेलन की क्योंकि अन्य विपक्षी पाइटिया भी कोई मौका नहीं छोड़ रही है किसी भी समाज को साधने का अपने वोट बैंक को बढ़ाने का तो वहीं BJP भी पीछे नहीं है BJP भी अपनी पूरी कोशिश कर रही है ताकि हर वर्ग हर समाज को खुश कर सके क्योंकि आगामी 2022 के जो विधान सबह चुना हुए उसमें हर किसी का वोट बहुत ही बहुमूल्य है और हर वर्ग को साधने की कोशिश में BJP भी लगी है इतना ही नहीं जो बड़े दिगज न जो उत्रदेश के दोरे पर आएंगे जनता को संबोधित भी करेंगे और बैठक की करके रणनीती भी बनाएंगे अगामी चुनाव की इतना ही नहीं कारकरताओं में जोश भड़ते हुए भी नजर आएंगे बड़े दिगज नेता तो BJP जादा तर चुनावों में यही र चुनावी जो रणनीती है उसको बहतर करने के पूरी कोशिश करते हैं और इस खबर पर मैंसा जादा बाचीत के लिए समधा तक गौरव जुड़ चुके हैं गौरव जिस तरह से आज इसे योगी आतितिनात के लखनव में कई कारिक्रम हैं जिसमें से दो एहम माने जा रह हैं चाहे दोरों की बात करें चाहे युनाओं की बात करें और चाहे अन्यची जनता से संभाद की बात करें या जनसवाओं की बात करें लगाता और उनके दोरा दोरे विके जा रहा है उनके दोरा जनसवा आयूजित कर सम्मूजित कर जनता संभाद के जा रहा है अकर मैं स सब्सक्राइब दोबारा चलते हुए भारतिय पार्टी दोरा इस वार भी सब्सक्राइब करा जा रहा है इसी कड़ी में जो बार अक्टूबर शुरू हुए थे आभी तक चल ला है आज राध्धानी लखनू में दो सब्सक्राइब सब्सक्राइब दोबार चार नगर में अखिल भारतिय ब्रामन महासभा का स्थापना देवर समारो है उसमें भी मुखमंत्री योगी अर्टा सिर्क्राइब और उनकी साथ देश कर अच्छा मंतरी राणा सिंग भी रहेंगे गौरव सब ही दल अलग-अलग समाज का संबेलन कर रहे हैं लेकिन इन सब में अंतर क्या है डेके अंतर की मैं बात कहूं कि तेक बर्ग बिस्यस है तो बात करें स्कुल साथ के बॉट लेता है तो पहले भी आमेशा अन्य दलवोधा द्वारा वी संम्मिनर्ण की जाते रहे हैं और भातिंदर पार्टी दोरा भी लगातार सम्मिलन की जाते रहें तो माने सकता है कि सम्मिलन के दोरा ही बर्ग विसेज जो अलाल समाज के सम्मिलन होते हैं उनके जन्पतिनीरी हैं उनसे बातचीज की जाती है उनसे सम्माज की जाता है और उनसे उनको भरूसर रला जाता है कि अगर सरकार में दुबारा आएंगे तो आपके समाज के लिए आपके बर्ग के लिए बिसिस काम करते नजर आएंगे जी गौरफ हम आपसे ये भी जाना चाहेंगे कि बीजेपी अब तक किस-किस वर्ग और समाज के सम्मेलन कर चुकी है होंगे क्योंकि सम्मेलन के द्वारा ही आप बिसिस वर्ग की जन्पर्टिटों से मिल सकते हैं उनसे अपना संभार साजय कर सकते हैं और आने वाले चुनाओं को देखते हुए उनके बोट बैंक को साजनी का प्रियाज जो है इन सम्मेलनों के माद्धम से किया जा रहा है जी सम्मेलनों की बात तो हो गई आब दोरों और जन्सभाव की बीबी बात करेंगे कि कहा कहा हो चुके हो और आगामी समय में कहा कहा पे दोरे होने वाले सीम योगी के देखी मैं आपको अतादू कि अभी तो फिराल जो जो चर्चा में वो मामला है वो चर्चा में विसा है जो दोरा है वो फिराल आपका पूर्वानिचल लक्स परिद्व को घाटा नहुना है अब जनता को समुर्ट किया जा रहा है तो समय में चलते रहेंगे और दोर भी चलते रहेंगे क्योंकि यह चुनाव जो है बहुत दिल्चस्प है और भारतिय पार्टी को अभी तक अगर देखा जाए तो इस चुनाव के लाबा भी उत्तरपरिश की खास बात यह है कि उत् पोटर पत्रकार है बीच सड़क जाते में जाके बात करते हैं तो इस वक्त तो क्या बीजेए पी फिर सी सब्हें लाना चाहती है जाब जो करेंड़ा बात करूंग तो उत्ता-पड़ेस बीव राजिया यहां पर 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 वरतन होते रहते हैं यहां पर बातू झाहां झाह शूरम और अफ़ आने क्रम चलता रहता है। तरह आने आप गळदी गईते बसितार में tutti चत्व गैंशने में उसको मोका सबाइब करना की बात करें गराएं की बड़े बाद करें तो बड़े बड़े देश भी करोणा जो बीमारी है उसमें अपने घेल नहीं पाये थे उनकी सारी स्वास्थ भीरूस्ता नाकाम हो गई थी और बड़ी संख्यावा लोग ही मौत हुई थी तो भारत में भी आप गानते स्वास बनाई, फिजो टीम नाखिका और बात करें क्याहिए लगवाइट मों पिसंट नहीं है। प्रियास कर स Grey UW California न्युच्छ विश्र गाсь के लिए युट्र बेकर प्रियास करिए। के लिए खेलेध करें जिनकारी देते रही है। तो CM two हम ध्युज़े हैं। कि आज कई एहम दोरे हैं और जंता इनी सब चीजों पर ध्यान दे रही है कि जो दल है अलग-अलग वो किस दल को साधिने की कोशिश कर रहे हैं, किस के लिए ज़ादा काम कर रहे हैं, क्या विकास के मुद्दों पर काम कर रहे हैं या जाती धर्म क्या धार पर काम कर रहे हैं रुक करते अगली खबर की तरफ यूपी विधान सबच नाव के लिए सभी राजनितिक दल पूरी तरह से जुड़ गए हैं इसी कड़ी में आज देश के पहले प्रधान मंत्री जवाहर लाल नहरू की जयनती पर प्रियंका गांधी बुलंद शहर में जिला शहर ब्लॉक वा में जिला ब्लॉक वार्ड अद्यक्षो और नगर पंचायतों के साथ समवाद करेंगी अगामी इस समय में आने वाले समय में जो 2022 में विधान सबच चुनाओं हैं उसके चलते भी वो अलग अलग जिलों का दौरा कर रही हैं लगतार उत्रप्रदेश में बनी हुई हैं तो अब जो नई नीती उन्होंने अपनाई है कि दिली में से दो दिन रहेंगी बाकी हथे में बाकी दिन उत्रप्रदेश में रहेंगी तो इसी के तहत वो अब सबसे ज़ादा वक्त उत्रप्रदेश में बिताती हुई नजर आती हैं अपने कारे करता हूं के बीश मौजूद अलग अलग जिलों का दौरा करती हैं कई बड़े मुद्दों को भी उठाती हुई नजर आती है प्रियंका गांधी तो ऐहीं आज बुलंद शहर में जिलबलॉक वाड अध्यक्षों और नगर पंच्वायतों के साहिने कि कई बड़े अधिकारियों के साथ वो समभात करती जो हालात हैं उनके उपर जोयजा लेंगी यूपे बढ़ासभा चुनाओं के लिए राजनेतिक दलों ने पूरी कमर कसली हो इसी कड़ी में आज प्रियंका गांधी भी बुलंद शहर में नजर आने वाली है इसके पीछे एक मुख्य वज़र ये भी है कि आज पहले प्रियंका गांधी क्या कुछ कर सकती है कि अब तब से कांग्रेस को अपनी खोई जमीन पाने के जो एक उमीद है बुजाग गई है मैं लबच्छे माहिने पहले से प्रिंका गांधी यहां पर लगाता दोरे कर रही है लखनु आ रही है अपने कारकरतों के साथ प्रारिको प्रिंका गांधी ने अगवा बनते हुए विपच्छ की रूप में दिखाई दी और सबसे पहले लखिंपुर में जाकर पीडिर परिजार जनों से मुलाकार की थी तो माना दे सकता है जैसे प्रिंका शक्री हो रही है वैसे वैसे कांग्रेस के जो कारकरता है प्रारिकारी है कांग्रेस के जो लोग हैं समर्थे के लोग हैं उनमें गुस्षाय की भावना जाग गई है वो लगातार अन्य कारव के माध्यम से भी उस योजना को या उसे जो रूप रेखा तयार की चुनाओ को लेके उसको कम नहीं पढ़ना देना चाहती मैं आपको आदू लगाता लगातार वो यहां पर आ रही है अभी उन्होंने बयान दिया था कि मैं 40% मेलाओं को सीट डूँगी बड़ा बयान था उससे भी अलगे पटकरा चल लाई है उसके बी उससे भी अलगे लाव उनको हो सकता है आनवले चुनाओं में मिले इसके अलाबा उनके दोवारा लगातार लखनु आ रही है और कारकरताउं से पाड़ परिंहसें सभाद कर रही हैं अजờ कि आज उसके नए कारिकम की उस्रूबर की है ऑगो सब्सक्राइब करें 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 के लिए रोने आज शुरूबाद से हैं बुलंद से होगी जो कि परादीकारी समय प्रतिग्या समिनन्स होगा बहुत करेंगी और उनको आने वाले चुनाओ के लिए रंडीति नजारा आएंगी गौरव एक सवाल ये भी सामने आता है कि जवाहर लाल नहरू की जयनती के अफसर पर उन्हें बुलन शेहर को ही क्यों चुना? जो कहा जैसकता है कि पुरा ने बहुत अच्छे वहां का उन्हें काम किया था मेहनट की थी उसको देखते बुलन शुरूवात की है और जिस तरह से कांग्रिस जो आपकी प्रादिकरी प्रतिग्या समयनती सुरू कर रही है तो गौर तलब है कि जहां आचुकी उनकी जैनती ह और जो भी राजितिक पार्टिया होती है वो अमुनन देखा जाता है कोई विसिस तिती है विसिस जन्ती को भी किसी कारकरम की शुरूबार करते हैं चाहे बारतिय इंदा पार्टी की बारत करें और चाहे कॉंग्रिस की बारत करें इसी जैनती का फाइदा उठाते हुए प्रियंगा गांधी भी आज एक शुरूआत करने जा रही है आपको पता दे कि प्रियंगा गांधी बुलंद शहर से जिला शहर ब्लॉक वाड अध्यक्ष नगर पंचायत अध्यक्षों के साथ समवाद करेंगी अपने जो कारकरम है और जो चुनावी रणनीतिया है और चुनावी जितने भी कारकरम है उसके शुरूआत आज वो बुलंद शहर से करने जा रही है और इसके साथ ही वो अलग-अलग जिलों में भी अपनी योजनाओं और अपने कारकरताओं में जोश भरती हुई नज़र आएंगी यहां रुकेंग एक छोटी से ब्रेक के लिए जल्द हासर होंगे